श्रीमद भगवद गीता भावार्थ सहित अध्याय 7 ज्ञान विज्ञान योग श्लोक 1 विज्ञान सहित ज्ञान का विषय। श्री भगवानुवाच मयास्क्तं नाह पार्थ योगं युञ्जन्दाश्रय अश्रयं समग्रं मा यथा ज्ञास्यसि तच्छृणु। भावार्थ श्री भगवान बोले, हे पार्थ, अनन्य प्रेम से मुझमें आसक्त चित्त तथा अनन्य भाव से मेरे परायण होकर योग में लगा हुआ तू जिस प्रकार से संपूर्ण विभूति, बल, ऐश्वर्यादि गुणों से युक्त सबके आत्मरूप मुझको संशय रहित जानेगा, उसको सुन। श्लोक 2 अध्याय 7 ज्ञान विज्ञान योग श्लोक ज्ञान न तेह सविज्ञानमिदं वक्ष्याम्यशेषतः यज्ञात्वा नेह भूयोन्यज्ञातव्यं वशिष्यते। भावार्थ मैं तेरे लिए इस विज्ञान सहित तत्व ज्ञान को संपूर्णतया कहूँगा, जिसको जानकर संसार में फिर और कुछ भी जानने योग्य शेष नहीं रह जाता। श्लोक 3 अध्याय 7 ज्ञान विज्ञान योग श्लोक मनुष्याणां सहस्रेषु कश्चिद्यतति सिद्धये
यत्ताम्पि सिद्धानां कश्चिन्मा वेति तत्त्वतः। भावार्थ, हजारों मनुष्यों में कोई एक मेरी प्राप्ति के
लिए यत्न करता है और उन यत्न करने वाले योगियों में भी कोई एक मेरे परायण होकर मुझको तत्व से अर्थात यथार्थ रूप से जानता है। श्लोक 4 5 अध्याय 7 ज्ञान विज्ञान योग श्लोक भूमिरापोऽनलो वायोः खं मनो बुद्धिरिव च अहंकार इतीयं मे भिन्ना प्रकृतिरष्टधा अपरेयमित्स्त्वन्या प्रकृतिं विद्धि मे पराम जीवभूता महाबाहो ययेदं धार्यते जगत। भावार्थ पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, मन, बुद्धि और अहंकार भी, इस प्रकार ये 8 प्रकार से विभाजित मेरी प्रकृति है। यह 8 प्रकार के भेदों वाली तो अपरा अर्थात मेरी जड़ प्रकृति है और हे महाबाहो, इससे दूसरी को जिससे ये संपूर्ण जगत धारण किया जाता है, मेरी जीवरूपा परा अर्थात चेतन प्रकृति जान। श्लोक 6 अध्याय 7 ज्ञान विज्ञान योग श्लोक एतद्योनीनि भूतानि सर्वाणीत्युपधारा अहं कृत्स्नस्य जगतः प्रभवः प्रलयस्तथा। भावार्थ है अर्जुन, तू ऐसा समझ कि संपूर्ण भूत इन दोनों प्रकृतियों से ही उत्पन्न होने वाले हैं और मैं संपूर्ण जगत का प्रभव तथा प्रलय हूँ अर्थात संपूर्ण जगत का मूल कारण हूँ। श्लोक 7 अध्याय 7 ज्ञान विज्ञान योग श्लोक मत्तः परतर नान्यत् किंचिदस्ति धनंजय मयि सर्वमिदं प्रोतं सूत्रे मणिगणा इव। भावार्थ है धनंजय, मुझसे भिन्न दूसरा कोई भी परम कारण नहीं है। ये संपूर्ण जगत सूत्र में सूत्र के मणियों के सदृश मुझ में था हुआ है। श्लोक 8 अध्याय 7 ज्ञान विज्ञान योग श्लोक संपूर्ण पदार्थों में कारण रूप से भगवान की व्यापकता का कथन। रसोऽप्सु कौन्तेय प्रभास्मि शशिसूर्ययोः प्रणवः सर्ववेदेषु शब्दः खे पौरुषः नृषु।
भावार्थ है अर्जुन, मैं जल में रस हूँ, चंद्रमा और सूर्य में प्रकाश हूँ, संपूर्ण वेदों में ओंकार हूँ, आकाश में शब्द और पुरुषों में पुरुषत्व हूँ। श्लोक नौ अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक पुण्यो गंधः पृथिव्या च तेजश्चास्मि विभावसौ जीवन सर्वभूतेषु तपश्चास्मि तपस्विषु। भावार्थ मैं पृथ्वी में पवित्र शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध से इस प्रसंग में इनके कारण रूप तन्मात्राओं का ग्रहण है। इस बात को स्पष्ट करने के लिए उनके साथ पवित्र शब्द जोड़ा गया है। गंध और अग्नि में तेज हूँ तथा संपूर्ण भूतों में उनका जीवन हूँ और तपस्वियों में तप हूँ। श्लोक दस अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक बीजम मा सर्वभूतानां विद्धि पार्थ सनातन बुद्धिर्बुद्धिमतामस्मि तेजस तेजस्विनामहम। भावार्थ है अर्जुन, तू संपूर्ण भूतों का सनातन बीज मुझको ही जान, मैं बुद्धिमानों की बुद्धि और तेजस्वियों का तेज हूँ। श्लोक ग्यारह अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक बल बलवता चाह कामरागविवर्जितम धर्माविरुद्धों भूतेषु कामोस्मि भरतर्षभ। भावार्थ हे भरत श्रेष्ठ, मैं बलवानों का आसक्ति और कामनाओं से रहित बल अर्थात सामर्थ्य हूँ और सब भूतों में धर्म के अनुकूल अर्थात शास्त्र के अनुकूल काम हूँ। श्लोक
बारह अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक ये चैव सात्विका भावा राजसास्तामसाश्चे मत अविति।
तान्विद्धि न त्वह तेषु ते मयि। भावार्थ और भी जो सत्व गुण से उत्पन्न होने वाले भाव हैं और जो रजो गुण से होने वाले भाव हैं, उन सबको तू मुझसे ही होने वाले हैं, ऐसा जान। परंतु वास्तव में गीता अ नौ श्लोक चार पाँच में देखना चाहिए, उनमें मैं और वे मुझ में नहीं है। श्लोक तेरह अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक आसुरी स्वभाव वालों की निंदा और भगवत भक्तों की प्रशंसा। त्रिभिर्गुणमयर्भावैर्भिः सर्वमिदं जगत् मोहितः नाभिजानाति मां परमव्ययम। भावार्थ गुणों के कार्य रूप सात्विक, राजस और तामस इन तीनों प्रकार के भावों से यह सारा संसार प्राणी समुदाय मोहित हो रहा है, इसीलिए इन तीनों गुणों से परे मुझ अविनाशी को नहीं जानता। श्लोक चौदह अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक दैर्वी ह्येषा गुणमयी मम माया दुरत्यया मामेव ये प्रपद्यन्ते मायामेटा तरन्ति ते। भावार्थ क्योंकि यह अलौकिक अर्थात अति अद्भुत त्रिगुणमयी मेरी माया बड़ी दुस्तर है, परंतु जो पुरुष केवल मुझको ही निरंतर भजते हैं वे इस माया को उल्लंघन कर जाते हैं अर्थात संसार से तर जाते हैं। श्लोक पंद्रह अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक नमा दुष्कृतिनो मूढ़ाः प्रपद्यन्ते नराधमाः मायापहृतज्ञाना आसुर भावमाश्रिताः भावार्थ माया द्वारा जिनका ज्ञान हरा जा चुका है, ऐसे आसुर स्वभाव को धारण किए हुए मनुष्यों में नीच दूषित कर्म करने वाले मूढ़ लोग मुझको नहीं भजते। श्लोक सोलह अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक चतुर्विधा भजन्ते मां जनाः सुकृतिनोऽर्जुन आर्तो जिज्ञासुरर्थार्थी ज्ञानी च भरतर्षभ। भावार्थ हे भरतवंशियों में श्रेष्ठ अर्जुन, उत्तम कर्म करने वाले अर्थार्थी, सांसारिक पदार्थों के लिए भजने वाला, आर्त संकट निवारण के लिए भजने वाला, जिज्ञासु मेरे को यथार्थ रूप से जानने की इच्छा से भजने वाला और ज्ञानी, ऐसे चार प्रकार के भक्त जन मुझको भजते हैं। श्लोक सत्रह अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक तेषां ज्ञानी नित्ययुक्त एकभक्तिर्विशिष्यते प्रियो ही ज्ञानिनोत्यर्थमः स च मम प्रियः। भावार्थ उनमें नित्य मुझमें एक ही भाव से स्थित अनन्य प्रेम भक्ति वाला ज्ञानी भक्त अति उत्तम है, क्योंकि मुझको तत्व से जानने वाले ज्ञानी को मैं अत्यंत प्रिय हूँ और वो ज्ञानी मुझे अत्यंत प्रिय है। श्लोक अठारह अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक उदाराः सर्व एवैते ज्ञानी त्वात्मैव मे मतम आस्थितः स हि युक्तात्मा मामेवानुत्तमां गतिम। भावार्थ ये सभी उदार हैं, परंतु ज्ञानी तो साक्षात मेरा स्वरूप ही है, ऐसा मेरा मत है, क्योंकि वो मदरत मन बुद्धि वाला ज्ञानी भक्त अति उत्तम गति स्वरूप मुझमें ही अच्छी प्रकार स्थित है। श्लोक उन्नीस अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक बहुना जन्मनामते ज्ञानवान मा प्रपद्यते वासुदेवः सर्वमिति स महात्मा सुदुर्लभः। भावार्थ बहुत जन्मों के अंत के जन्म में तत्व ज्ञान को प्राप्त पुरुष सब कुछ वासुदेव ही है, इस प्रकार मुझको भजता है, वो महात्मा अत्यंत दुर्लभ है। श्लोक बीस अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक अन्य देवताओं की उपासना का विषय। कामेस्तैस्तर्हृत ज्ञानाः प्रपद्यन्तेऽन्य देवता तम तम नियममाथाय प्रकृत्या नियताः स्वया। भावार्थ उन उन भोगों की कामना द्वारा जिनका ज्ञान हरा जा चुका है, वे लोग अपने स्वभाव से प्रेरित होकर उस उस नियम को धारण करके अन्य देवताओं को भजते हैं अर्थात पूजते हैं। श्लोक इक्कीस अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक यो यो या या तनु भक्तः श्रद्धया चेतुमिच्छति तस्य तस्याचला श्रद्धान तमेव विद्धाम्यहम। भावार्थ जो जो सकाम भक्त जिस जिस देवता के स्वरूप को श्रद्धा से पूजना चाहता है, उस उस भक्त की श्रद्धा को मैं उसी देवता के प्रति स्थिर करता हूँ। श्लोक बाईस अध्याय सात। ज्ञान विज्ञान योग श्लोक स तया श्रद्धया युक्तस्तस्याराधनमिहते लभते च ततः कामान्मेव विहितान ही तान। भावार्थ वो पुरुष उस श्रद्धा से युक्त होकर उस देवता का पूजन करता है और उस देवता से मेरे द्वारा ही विधान किए हुए उन इच्छित भोगों को निसंदेह प्राप्त करता है। श्लोक तेईस अध्याय सात। ज्ञान विज्ञान योग श्लोक अंतवत्तु फल तेषां तद्भवत्यल्पमेधसां देवान्देव्यजो यान्ति मद्भक्ता यान्ति मामपि। भावार्थ परंतु उन अल्प बुद्धि वालों का वो फल नाशवान है तथा वे देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं और मेरे भक्त चाहे जैसे ही भजे अंत में वे मुझको ही प्राप्त होते हैं। श्लोक चौबीस अध्याय सात। ज्ञान विज्ञान योग श्लोक भगवान के प्रभाव और स्वरूप को न जानने वालों की निंदा और जानने वालों की महिमा। अव्यक्तम व्यक्तिमापन्न मनन्ते माम बुद्धया पर भावम जानन्तो ममाव्ययम नुतमम। भावार्थ बुद्धिहीन पुरुष मेरे अनुतम अविनाशी परम भाव को न जानते हुए मन इंद्रियों से परे मुझ सच्चिदानंद घन परमात्मा को मनुष्य की भांति जन्मकर व्यक्ति भाव को प्राप्त हुआ मानते हैं। श्लोक पच्चीस अध्याय सात। ज्ञान विज्ञान योग श्लोक नाह प्रकाशः सर्वस्य योगमायास्मावृतः मोयम नाभिजानाति लोको मामजम व्ययम। भावार्थ अपनी योगमाया से छिपा हुआ मैं सबके प्रत्यक्ष नहीं होता, इसलिए यह अज्ञानी जनसमुदाय मुझ जन्म रहित अविनाशी परमेश्वर को नहीं जानता, अर्थात मुझको जन्मने मरने वाला समझता है। श्लोक छब्बीस अध्याय सात। ज्ञान विज्ञान योग श्लोक वेदाहम समतीतानि वर्तमानानि चार्जुन भविष्याणि च भूतानि मां तु वेद न कश्चन। भावार्थ है अर्जुन, पूर्व में व्यतीत हुए और वर्तमान में स्थित तथा आगे होने वाले सब भूतों को मैं जानता हूँ, परंतु मुझको कोई भी श्रद्धा भक्ति रहित पुरुष नहीं जानता। श्लोक सत्ताईस अध्याय सात। ज्ञान विज्ञान योग श्लोक इच्छा द्वेषस्मुथेन द्वन्द्वमोहेन भारत सर्वभूतानि सम्मोहम सर्गे यान्ति परतप। भावार्थ है भरतवंशी अर्जुन, संसार में इच्छा और द्वेष से उत्पन्न सुख दुखादि द्वंद्वरूप मोह से संपूर्ण प्राणी अत्यंत अज्ञता को प्राप्त हो रहे हैं। श्लोक अट्ठाईस अध्याय सात। ज्ञान विज्ञान योग श्लोक येषां त्वन्तगत पाप जनाना पुण्यकर्मणां ते द्वन्द्वमोह निर्मुक्ता भजन्ते मां दृढ़व्रताः। भावार्थ परंतु निष्काम भाव से श्रेष्ठ कर्मों का आचरण करने वाले जिन पुरुषों का पाप नष्ट हो गया है, वे राग द्वेषजनित द्वंद्व रूप मोह से मुक्त दृढ़ निश्चयी भक्त मुझको सब प्रकार से भजते हैं। श्लोक उनतीस अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक जरामरण मोशाय मामाश्रित्य यतन्ति ये ते ब्रह्म तद्विदुः कृत्स्नमध्यात्मं कर्म चाखिलम। भावार्थ जो मेरे शरण होकर जरा और मरण से छूटने के लिए यत्न करते हैं, वे पुरुष उस ब्रह्म को, संपूर्ण अध्यात्म को, संपूर्ण कर्म को जानते हैं। श्लोक तीस अध्याय सात ज्ञान विज्ञान योग श्लोक साधिभूताधिदैवं मा साध्यज्ञम च ये विदुः प्रयाणकालेपि च मा ते विदुर्युक्तचेतसः। भावार्थ जो पुरुष अधिभूत और अधिदैव सहित तथा अधियज्ञ सहित सबका आत्मरूप मुझे अंतकाल में भी जानते हैं, वे वे युक्त चित्त वाले पुरुष मुझे जानते हैं अर्थात प्राप्त हो जाते हैं।